Everyone, good morning and welcome back to my new vlog. तो जी दिन है शुक्रवार का, सुबह का वक्त है और बस यहाँ पर चल रही है बच्चों के लिए नाश्ते की तैयारी। मतलब बच्चों के लिए क्या, बच्चों के पापा के लिए भी चल रही है, बट उन्हें जो है आज ऑफिस नहीं जाना है, वो घर से ही काम करने वाले हैं। यहाँ पर ना मैंने हरे वाले जो बैंगन होते हैं ना वो भुने थे, तो ये बैंगन ना हरिद्वार से आए थे हमारे घर से ही। तो बस बैंगन अच्छे से भून लिए हैं और इनका भरता बहुत अच्छा बनता है। बैंगन भूनने के बाद मैं कर रही हूँ उसके मसाले की तैयारी। तो दो से तीन प्याज जो है मैंने लिए हैं और साथ में लहसुन, ये सारी चीज़ें मैं चॉप करूँगी। उसके बाद हरी मिर्च और टमाटर को भी मैं चॉप करूँगी। इस बीच जो है मैं बच्चों को भी उठा के आ गई थी कि भाई उठ जाओ, आज वेदांश का भी एग्ज़ाम था, मतलब जो उनके रियल एग्ज़ाम है ना वो तो मंडे से शुरू है, आज उसका आर्ट एंड क्राफ्ट का एग्ज़ाम था। तो जब तक बच्चों के रियल वाले एग्ज़ाम शुरू नहीं होते ना, मतलब मैथ्स का, हिंदी का, इंग्लिश का, तब तक उनको वो एग्ज़ाम एग्ज़ाम जैसे लगते नहीं हैं। तो अभी मतलब जैसे ही रोज़ मैं बोलती थी ना उन्हें कि तुम्हारे एग्ज़ाम है पढ़ लो, तो बोलते थे नहीं हमारे एग्ज़ाम तो मंडे से शुरू है। तो इस एक्साइटमेंट में आज वेदांश जो है ना जल्दी भी उठ गया था। मतलब सिर्फ वेदांश को एक आवाज़ लगाई कि वेदांश उठ जाओ आज एग्ज़ाम है, तो वो तुरंत से उठ गया। लगा लेते हैं भरते में तड़का। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, साथ में राई और थोड़ा सा हींग ऐड किया है। उसके बाद चॉप किया हुआ प्याज और लहसुन ऐड कर दिया है। इसको करेंगे अच्छे से मिक्स और जब तक ये जो है गोल्डन ब्राउन होंगे तब तक हम टमाटर और हरी मिर्च जो है ना उसको भी बारीक चॉप कर लेंगे। और साथ में मैंने बैंगन के छिलके निकाल के उनको भी अच्छे से मैश कर लिया था। और कभी-कभी बैंगन का भरता बनाओ तो अच्छा लगता है, और इसमें मटर डाल दो ना, मटर और मेथी, तो और भी ज़्यादा टेस्टी जो है ये बनता है। मेरे हस्बैंड को तो पर्सनली मटर वाला जो बैंगन का भरता होता है ना वो बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ देखिए मैंने तीन से चार हरी मिर्च ले ली है। ये हरी मिर्ची ना ज़्यादा तीखी नहीं है, मतलब इनमें ना एक हल्का सा कड़वापन रहता है, तो इसीलिए मैं इसको तीन चार आराम से जो है डाल देती हूँ, क्योंकि बच्चे भी खा लेते हैं इतनी मिर्ची। तो यहाँ पर देखिए प्याज जो है अच्छे से भुन चुका था। अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो ड्राई मसाले होते हैं, नमक को छोड़कर एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें जो टमाटर है और हरी मिर्च है चॉप्ड की हुई वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी और अच्छे से भूनेंगे उसको। उसके बाद ये जो मैश्ड किए हुए बैंगन है ये ऐड कर देंगे और दो से तीन मिनट तक ढक के जो है ना अच्छे से पकाएंगे सारी चीज़ों को। बैंगन का भरता हो जाएगा रेडी। और इस बीच मैं इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी होती है वो भी ऐड करूँगी। मुझे ना आप लोगों से एक बात करनी है, जब भी मैं कोई प्रमोशनल वीडियो करती हूँ ना तो बहुत सारे नेगेटिव कमेंट्स आते हैं। तो मैं बस आप लोगों को इतना बोलूँगी कि जब भी मैं कोई प्रमोशनल वीडियो करती हूँ, अगर आपको वो वीडियो पसंद नहीं आता है तो आप ना उतना पार्ट जो है ना वो छोड़ दिया कीजिए, मत देखा कीजिए, वो आपकी चॉइस है, आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखिए वीडियोस बनाना हमारा काम है, में करना ही होता है, लेकिन वीडियो के उस पार्ट को स्किप करना या ना करना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, वो पूरी आपकी चॉइस होती है। और इसके साथ ही अगर आपको वो प्रोडक्ट पसंद आता है तो आप परचेज़ कीजिए, अगर आपको लगता है कि नहीं बजट के बाहर है तो आप परचेज़ मत किया कीजिए। तो ये सारी आपकी चॉइस होती है, देखिए आप पे डिपेंड करता है। तो बस इतना बोलूँगी कि प्लीज़ जब भी कोई प्रमोशनल वीडियो होता है ना तो आप थोड़ा सा सपोर्ट किया कीजिए। सपोर्ट का मतलब सिर्फ इतना है कि आप ना उस वीडियो में ना नेगेटिव कमेंट्स मत किया कीजिए। मैंने अक्सर देखा है कि जब भी मैं कोई प्रमोशनल वीडियो करती हूँ ना तो उसके बाद लगातार जो है ना नेगेटिव कमेंट्स आते हैं। और मैं महीने में आपको पता ही है कि कितने ही प्रमोशनल वीडियो करती हूँ, हद से हद तीन या चार, इससे ज़्यादा तो मैं वीडियो करती भी नहीं हूँ। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा सपोर्ट किया कीजिए, बस आप लोगों से इतना ही कहना है। और हाँ, जब भी कोई प्रमोशनल वीडियो होता है तो जैसे ही वीडियो स्टार्ट होता है ना, आपको वहाँ पर ऊपर जो है दिखाई देगा इंक्लूड पेड प्रमोशन, तो आप लोग समझ जाया कीजिए कि ये पेड प्रमोशन है। तो बस इतना ही मुझे आप लोगों से कहना है। यहाँ पर जो है मैंने बच्चों के लिए नाश्ता तैयार कर दिया है और उसके बाद मैंने बच्चों के पापा के लिए जो है नींबू और शहद का पानी रेडी कर दिया है, क्योंकि इसके बिना तो वो उठते नहीं हैं और उनको उठाना सुबह ज़रूरी होता है ताकि वो बच्चों को जो है छोड़कर आ सके, इसीलिए उनके कहने से पहले ही ये जो पानी है ना वो टेबल पे पहुंच जाता है। तो उधर जो है मैं उनको पानी देकर आ गई हूँ और यहाँ पर अभी मैं दूध थोड़ा सा गर्म करूँगी क्योंकि वंशिका को खाने हैं कॉर्नफ्लेक्स। तो मैंने कॉर्नफ्लेक्स जो मंगाए थे ना वेदांश को तो इतने ज़्यादा पसंद नहीं आए, तो वो नहीं खा रहा है, लेकिन वंशु है ना तो वो खा लेती है। वेदांश को ना वो फ्रूट लूप्स ही पसंद आ रहे थे, तो उसने बोला मेरे लिए वही मंगाओ। फिलहाल मैं उसके लिए अभी वो नहीं मंगाऊंगी क्योंकि एक पैकेट में ये कॉर्नफ्लेक्स का मंगा चुकी हूँ। अब जब तक ये ख़त्म नहीं होगा तब तक कोई भी दूसरा पैकेट नहीं आने वाला है। तो वेदांश जो है ना सिर्फ बनाना खा के स्कूल चला जाएगा।
Everyone, good morning and welcome back to my new vlog. तो जी बच्चों के लिए यहाँ पर जो है नाश्ता रेडी हो चुका है और टिफ़िन मैंने पैक कर दिया है। आज बनाया है बैंगन का भरता, साथ में बनी है रोटियाँ और फ्रूट ब्रेक के लिए दोनों बनाना ले जाने वाले हैं और पानी की बॉटल्स भर के रख दी है। तो दोनों के दोनों, वेदांश, वेदू बेटा अपना टिफ़िन रखो, टिफ़िन रखो। और आज है बच्चों का क्लास में लास्ट दिन, क्योंकि मंडे से जो है ना दोनों के एग्ज़ाम शुरू है। छोटी मोटी पार्टी होने वाली है इनके क्लास में, तो मैंने इनके लिए जो है ना ये बिंगो टेढ़े मेढ़े मंगवाए हैं। तो कल मैसेज आया था स्कूल से कि बच्चों की छोटी सी पार्टी कराएंगे क्लास में ही, लेकिन ज़्यादा चीज़ें मत भेजना, सिर्फ एक एक चिप्स का पैकेट जो है वो भेज सकते हैं, कोल्ड ड्रिंक वगैरह सब चीज़ भेजने के लिए मना कर दिया था। तो बस दो पैकेट मंगवाए हैं, दो तो दोनों जो है ना अपने दोस्तों के साथ छोटी मोटी पार्टी कर लेंगे। तो आज से फाइनली वेदांश के भी एग्ज़ाम शुरू है, कैसा लग रहा है?
आ, आ, पता नहीं अजीब सा लग रहा है।
हाँ अजीब सा लग रहा है, मतलब डरने की क्या बात है, अच्छे से मार्क्स लेकर आना, अच्छे से पूरी कोशिश करेगा तो ऑल द बेस्ट.
मतलब डर डर भी है कि पूरी कोशिश करूँगा। पर ये तो आर्टिंग का क्राफ्ट, ये आर्टिंग है, ये तो बस अगर इसके मार्क्स तो जुड़ते ना मैं सच्ची में करता भी ना।
हाँ हाँ हाँ
आर्ट एंड क्राफ्ट बेकार।
इतना बोरिंग होता है।
आर्ट तो सबसे अच्छा लगता है, कैसी बात कर रहा है तू?
मेरे को सबसे अच्छा गेम्स लगता है।
मुझे तो सबसे अच्छा ड्राइंग लगती थी।
और मेरा सबसे फेवरेट है साइंस और हिस्ट्री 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 हिस्ट्री
और तेरा फेवरेट कौन सा है?
देखो पढ़ पढ़ने वाले में तो बोले तो मैथ्स है ईवीएस है।
हिस्ट्री
अच्छा और लिखने वाले में?
पढ़ने और लिखने में दोनों।
<laughs> तूने सिर्फ़ पढ़ने में बोला ना, मैंने सोचा सिर्फ़ पढ़ने वाले में होगा।
फिर लिखने में तो सारे सब्जेक्ट
और वंशिका का किस चीज़ का है आज? कंप्यूटर का ना? तो दोनों अच्छे से एग्ज़ाम करना, ठीक है?
कंप्यूटर तो मेन सब्जेक्ट है।
दोनों को ऑल द बेस्ट और बाकी मेन एग्ज़ाम तो तुम्हारे मंडे से शुरू होंगे। वंशिका की तो मंडे छुट्टी है, मंडे पहला एग्ज़ाम तो वेदांश का ही है।
मेन
ये अपने टेढ़े मेढ़े रखो, चलो जाओ। वंशिका अपना टिफ़िन भी रख ले बेटा, मैं टिफ़िन दे देती हूँ, ये लो।
रुको।
हम्म टाइम टेबल लगा हुआ है दोनों का?
हाँ।
कल रात को लगा
हाँ जी।
ठीक है, ओके, चलो बाय बाय।
वो कार्ड भी मेरा ही है।
बाय।
बाय। सब चीज़ रख लिया ना? ठीक
मैंने कर लिया।
ठीक है। हेलो एवरीवन, तो जी मैं सीधे आप लोगों से दोपहर में मिल रही हूँ। सुबह मैं आप लोगों से मिली थी जब बच्चों को स्कूल भेज दिया था, उसके बाद मैंने अपने घर के जो है काम किए और अपने घर के काम करने के बाद आज का ना मतलब उस टाइम से पूरा दिन मतलब आधा दिन मैंने खुद को दिया है। मैंने किया है आज अपने बालों में ये कलर का एक्सपेरिमेंट। तो सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूँ, ये मैंने खुद से किया है घर पे, मैं कहीं बाहर नहीं गई हूँ। बहुत टाइम से मैं सोच रही थी कि मैं अपने बालों में ना कुछ कलर कराऊँ, क्योंकि आ, मुझे कम से कम एक से डेढ़ साल हो गया मैंने अपने बालों पे कोई भी कलर नहीं कराया है। और इसके साथ ही मेहंदी लगाना ना मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि दो तीन घंटे मैं सोचती हूँ कौन ही रखेगा। तो सुबह से इसी उधेड़ बुन में मैं लगी हुई थी कि आज तो मुझे कुछ करना है अपने बालों के साथ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था। फिर तो उसके बाद मैंने खूब सारा सर्च किया और सर्च करने के बाद फिर मैंने डिसाइड किया कि नहीं, अब मुझे ये वाला कलर करना है। और कलर के बाद जो फाइनल लुक आया है बालों का, भाई देख के मुझे इतनी खुशी हुई है, मैं क्या ही बताऊँ। आप देख सकते हैं मेरे बालों में कितना सुंदर कलर आया है। मैं मतलब मैं जो एक्सपेक्ट कर रही थी ना, उस एक्सपेक्टेशन से भी बहुत ज़्यादा अच्छा कलर आया है। ये देख सकते हैं आप। आप लोग भी ज़रूर बताना कि कैसा लग रहा है। उसके बाद मैं आप लोगों को पूरा डिटेल में बताऊंगी कि मैंने ये कलर कैसे किया है। और ये देखिए मेरे हाथ भी कैसे हो गए लाल लाल से पूरे, क्योंकि मैंने हाथों से ही कलर लगा दिया था। और ये थोड़े से कर्ल भी मैंने खुद ही घर पे करे, क्योंकि जब आपके बालों में इस तरीके का कुछ कलर होता है ना, तो फिर ऐसा लगता है कि आप ना इनको थोड़ा सा स्टाइल भी करो। और बाकी पूरा लुक एक बार मैं घूम के आपको दिखाती हूँ, ठीक है। ये देखिए, तो ये है बाकी बैक का लुक।
बाकी अभी तो मैंने जो अपने बाल है ना उनको बांधा हुआ है, तो जब पूरे अच्छे से ओपन कर लूँगी उसके बाद फिर जो है आपको फिर से दिखेगा। क्योंकि अगर यही जो है आप बाहर कराने जाते ना पार्लर में, तो यकीन मानिए आराम से चार से पाँच हज़ार रुपये आपके लग जाते। क्योंकि मैंने सुबह ही पहले फ़ोन करके पार्लर में पता किया था कि भाई मुझे ऐसे ऐसे कलर कराना है, तो उन्होंने मुझे इतना रेट बताया था। उसके बाद मैंने बोला कि नहीं मैं घर पे ही कर लूँगी, घर में सस्ते में काम हो जाएगा। यकीन मानिए सस्ते में तो काम हुआ ही है, लेकिन इतना ईजी है ना करना कि मतलब आपके एक डेढ़ घंटा तो देखिए लग जाएगा इस तरीके से कलर आने में। तो बाकी की सारी डिटेल जो है ना मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो में खूब सारे कमेंट करने होंगे, ठीक है। तो चलिए अब हो गया है खाना बनाने का टाइम, फटाफट से मैं बना लेती हूँ खाना, क्योंकि बच्चों के आने का भी टाइम हो जाएगा। आज अपने मेकअप पे ही मैंने पूरा दिन लगा दिया, खाना वाना सब भूल गई मैं बनाना। पता है जल्दीबाजी में मैंने भी कॉर्नफ्लेक्स खाए आज, <laughs> सिर्फ अपने हस्बैंड के लिए नाश्ता बनाया था। तो चलिए पहले खाना बना लेते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ।
जी मेकअप शेकअप हो गया है बहुत सारा और अब कर लेते हैं लंच की तैयारी। और एक बात बोलूँ, जब आप इस तरीके से रेडी होते हो ना तो इतना अच्छा लगता है ना, एक अलग ही कॉन्फिडेंस होता है। बेशक आपको चाहे कोई देखे चाहे ना देखे, चाहे आप घर पे अकेले खुद को देख देख के खुश होते रहो, लेकिन एक कॉन्फिडेंस तो आता है। तो आज तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। और बस यहाँ पर देखिए मैं अभी चढ़ा रही हूँ उड़द और चने की दाल और साथ में मैं बनाऊँगी चावल। तो टाइम मेरे पास थोड़ा कम ही था, इसीलिए मैंने फटाफट से जो है पहले दाल भी चढ़ा दी बॉईल करने के लिए और साथ में जो है चावल भी चढ़ा दिए। अब जब तक दाल बॉईल होगी ना उतनी देर में मैं दाल का जो मसाला है वो रेडी कर लूँगी और चावल फिर बन चुके होंगे। इधर ये जो चने की दाल है ये मैंने अभी नई निकाली है, मैंने फ्रिज में रखी हुई थी क्योंकि ये मैं पिछले महीने लेकर आई थी। लेकिन चने की दाल ना हमारी काफ़ी ज़्यादा चल जाती है क्योंकि ये वाली दाल कम ही बनती है। मोस्टली हमारे यहाँ ना अरहर की दाल और राजमा जैसी चीज़ें थोड़ा ज़्यादा बनती है। तो दाल को जो है मैंने रख लिया है और यहाँ पर मैं दाल का मसाला रेडी कर रही हूँ। मैंने थोड़े से लहसुन की कलियाँ, हरी मिर्च और टमाटर बस चॉप्ड कर दिए हैं। दाल में मैं प्याज का तड़का नहीं लगा रही हूँ और अगर आप इसमें ना काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देते हैं ना थोड़ा सा, तो इसका टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आ जाता है। तो बस मैंने मसाला तैयार कर लिया था, लेकिन जैसे ही प्रेशर कुकर खोला तो देखा कि दाल में थोड़ा सा कसर थी पकने में। तो मैंने क्या किया कि मसाला जो है ना भुन तो गया ही था, कुकर में मसाला डाल के और वापस से जो है तीन से चार सीटी लगा दी थी। तो दाल बहुत अच्छे से जो है गल गई थी और बहुत अच्छी बनी भी थी। तो बस इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का एंड करती हूँ मैं। तो वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक ले bye bye and take care.